Hello guys welcome to TYJ world आज हम यहाँ पे 12 डिफरेंट मोबाइल्स के बीच में OVERNIGHT या फिर ओवर CHARGING TEST परफॉर्म कर रहे हैं। हम यहाँ पे मोबाइलों को पहले 100% तक चार्ज करेंगे, उनका बिहेवियर देखेंगे। 100% के बाद हम इन्हें 20 से 22 घंटे तक ओवर चार्ज करेंगे और टाइम टू टाइम इनका बिहेवियर चेक करते चलेंगे कि किस तरह का बिहेव कर रहे हैं, क्या ये ओवर चार्ज हो रहे हैं। क्योंकि पहले के जो मोबाइल आते थे जिनमें रिमूवेबल बैटरियाँ आती थी, उन्हें अगर आप ओवर चार्ज या रात में लगा देते थे तो बैटरियाँ फूल जाती थी और ख़राब हो जाती थी। और कुछ ऐसे इंसिडेंट भी देखने को मिले जिनमें बैटरियाँ फट भी जाती थी। और आजकल भी कुछ ऐसे इंसिडेंट सुनने में आ जाते हैं जिनमें बैटरी फटती हुई हमें नजर आती है जब वो रात में चार्जिंग में छोड़ देते हैं। तो आज हम आपको OVERNIGHT चार्जिंग या ओवर चार्जिंग से रिलेटेड जितने भी आपके कंफ्यूजन होंगे, जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो क्लियर करने वाले हैं। तो अगर हम यहाँ पे मोबाइल की बात करें तो हम ये टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं ट्वेल्व मोबाइल के बीच में, जिसमें है रेडमी का k20pro, Redmi का K20, Realme X2, Realme XT, Realme 3 Pro, Samsung Galaxy M30s, Vivo का Z1x, Z1 Pro, Note 8 Pro, Redmi का note 7 pro, Poco F1 और mia3। यानी कि इन 12 मोबाइल के बीच में हम ये टेस्ट परफॉर्म करेंगे। सबसे पहले तो ये सारे के सारे मोबाइलों में आपको फास्ट चार्ज सपोर्ट मिल जाता है। इसके साथ साथ फास्ट चार्जिंग हर एक कंपनी की अलग अलग तरह की रहती है, जैसे कि एम आई, वीवो और samsung ये 70 से 80% तक फास्ट चार्ज सपोर्ट करते हैं, उसके बाद ये स्लो हो जाते हैं। जबकि रियलमी के डिवाइस 70-80% तक तो काफ़ी फास्ट रहते हैं, लेकिन उसके बाद ये उतने स्लो नहीं होते जितने ये हो जाते हैं। यानी कि यहाँ पे फास्ट चार्जिंग का एल्गोरिदम अलग अलग ब्रांड्स के मोबाइलों का अलग अलग रहता है। तो सबसे पहले हमने सारे डिवाइसों को यहाँ कंप्लीट डिस्चार्ज किया था और सभी को एक साथ प्लग इन किया चार्जर से, और यहाँ पे हमने काउंटर भी ऑन कर दिया और उसके साथ साथ सभी को फ्लाइट मोड में डाल दिया है, ब्राइटनेस लेवल सभी की फुल कर दी। हम सिर्फ ये देखना चाहते हैं कि इनका जो चार्जिंग स्पीड है वो कितना मिल रहा है, आइडियल स्पीड में कितना मिल रहा है, किसी टास्क को परफॉर्म करते हैं तो कितना मिल रहा है, 100% के बाद कितना मिल रहा है और 100% के बाद वेरियस टास्क परफॉर्म करने पे कितना मिल रहा है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे इनिशियल स्टेज का टेम्परेचर मेजर करके आपको दिखा दें तो 26 डिग्री के आसपास पहुंच चुका था Z1 Pro का, 25 डिग्री के आसपास था XT का, 26 डिग्री के आसपास था Note 8 Pro का, 29 डिग्री के आसपास था वीवो के Z1x का, 29 डिग्री के आसपास था poco f1 का, 30 डिग्री के आसपास था realme 3 Pro का, 31.6 डिग्री के आसपास था k20 Pro का, 26 डिग्री के आसपास था X2 का, 31 डिग्री के आसपास था M30s का। कुछ इसी तरह से Note 7 Pro, mia3 और k20 का भी था। हमने यहाँ पे फ्रेम में 9 मोबाइल रखे, 3 मोबाइलों को अलग रखा। उसका रीज़न ये है कि और 3 मोबाइल फ्रेम में नहीं आ पा रहे थे चार्जर के साथ, इसीलिए हमने उन्हें अलग से सेपरेट चार्जिंग में लगाया, उनके लिए काउंटर भी अलग ऑन कर दिया है। तो सबसे पहले अगर हम आपको यहाँ पे फास्ट चार्जिंग स्पीड शो करके दिखा दें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वीवो का Z1x काफ़ी फास्ट चार्ज हो रहा था, रेडमी का k20 Pro काफ़ी फास्ट चार्ज हो रहा था, Realme XT, Realme X2 भी काफ़ी फास्ट चार्ज हो रहे थे। तो यहाँ पे जो हमें चार्जिंग स्पीड मिली है वो हम आपको कैलकुलेट करके दिखाते हैं। सबसे पहले वीवो के Z1 Pro की बात करें तो 9.27 वोल्ट 1.46 एम्पियर यानी कि 13.53 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिल रही थी हमें Z1 Pro में। जबकि अगर हम यहाँ पे बात करें realme XT की तो realme XT में हमें 5 वोल्ट 3 से 5 वोल्ट 4 एम्पियर के आसपास की वैल्यू मिल रही थी, यानी कि 15 से 20 वॉट के आसपास ये फास्ट चार्ज कर रहा था। और अगर रेडमी के Note 8 Pro की बात करें तो रेडमी का Note 8 Pro वैसे तो 18 वॉट का फास्ट चार्ज सपोर्ट देता है, लेकिन इसमें 6.48 वोल्ट और 2.43 एम्पियर यानी कि 15.7 वाट की फास्ट चार्जिंग हमें देखने को मिल रही थी।
और वीवो के Z1x की बात करें तो वीवो के Z1x में हमें 9.29 वोल्ट और 2.08 एम्पियर यानी कि 19.32 वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल रही थी। हालांकि चार्जर 22.5 वॉट का है, लेकिन उसके बाद भी इसमें 19.32 वॉट देखने को मिल रही थी। जबकि अगर k20 Pro की बात करें तो k20 Pro में हमने 27 वॉट का फास्ट चार्जर यूज़ किया है। उसके बाद भी इसमें हमें 9.29 वोल्ट और 1.87 एम्पियर यानी कि 17.37 वॉट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल रही थी। और X2 की बात करें तो X2 में 5 वोल्ट 5 एम्पियर से लेकर 6 एम्पियर के आसपास की वैल्यू मिल रही थी, जो हमारे वोल्ट एम्पियर मीटर में नहीं आ रही थी। उसका रीज़न ये है कि ये इतना ट्रांसमिट ही नहीं कर पा रहा था आगे, लेकिन X2 की वैल्यू लगभग इतनी ही जा रही थी। और अगर हम यहाँ पे M30s की बात करें तो M30s में 9 वोल्ट 1.23 एम्पियर के आसपास की वैल्यू मिल रही थी, यानी कि 11.07 वॉट के स्पीड से ये अपने आप को चार्ज कर रहा था। तो ये सबकी फास्ट चार्जिंग स्पीड है जो स्टार्टिंग कंडीशन में मिल रही थी, यानी कि स्टार्टिंग में सभी डिवाइस काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज करते हैं और ये इनकी मैक्सिमम स्पीड थी जो हमें मिलती हुई नजर आई। ये तो बात हो गई फास्ट चार्जिंग की कि जब मोबाइल फास्ट चार्ज करते हैं तो किस तरह का बिहेवियर देते हैं। अगर हम यहाँ पे 100% चार्जिंग के बाद का बिहेवियर आपको चेक करा के दिखाएं, यानी कि जब मोबाइल 100% हो जाते हैं तो क्या इनमें इनपुट जाता है किसी भी तरह का, किसी भी चार्जर का आइडियल आउटपुट रहता है, अगर वो हम आपको मेजर करके दिखाएं तो फाइव वोल्ट जीरो एम्पियर रहता है। लेकिन जैसे ही हम अलग अलग मोबाइलों में उनके खुद के चार्जर के साथ ये लगा रहे थे तो वीवो के Z1 Pro में हमें 5 वोल्ट 0.58 एम्पियर का आउटपुट देखने को मिला, यानी 2.9 वॉट की स्पीड के साथ ये चार्ज कर रहा था अपने आप को। ये 100% चार्जिंग के बाद की स्पीड है। अगर हम XT की बात करें तो XT में 5 वोल्ट 0.64 एम्पियर की स्पीड मिल रही थी, यानी 3.2 वॉट की स्पीड से ये चार्ज हो रहा था। जबकि अगर Note 8 Pro की बात करें तो Redmi Note 8 Pro में हमें 6.56 वोल्ट और 1.05 एम्पियर यानी कि 6.8 वॉट की चार्जिंग स्पीड मिल रही थी Redmi Note 8 Pro में 100% चार्ज होने के बाद। जबकि Z1x में 4.95, 0.43 यानी 2.10 वॉट की 5 वोल्ट 0.55 एम्पियर पोको में मिल रही थी, 2.7 वॉट, 5.2, 0.5, 2.7 वॉट, यानी कि कुछ इसी तरह की स्पीड हमें मिलती हुई नजर आ रही थी। और अगर M30s की बात करें यानी Samsung Galaxy M30s की, तो इसमें हमें 9 वोल्ट 0.29 एम्पियर यानी कि आइडियल 5 वोल्ट रहता है, लेकिन इसमें 9 वोल्ट जा रहा था लेकिन एम्पियर 2.9 था, तो यहाँ पे हमें 2.61 वॉट की चार्जिंग स्पीड M30s में मिलती हुई नजर आ रही थी। बाकी अगर हम k20 की बात करें तो 1.6 वॉट, A3 में 1.5 वॉट, X2 में भी 1.73 वॉट और note 7 pro में 1.5 वॉट, यानी कि अगर हम यहाँ देखें सबसे ज़्यादा चार्जिंग स्पीड 100% होने के बाद किन किन डिवाइसों में हमें देखने को मिली आइडियल कंडीशन में, यानी कि यहाँ मोबाइल में फ्लाइट मोड ऑन था, बस बैटरी परसेंटेज शो करने वाला ऐप ऑन था, उसके अलावा कुछ भी ऑन नहीं था। तो हमें 2.9 वॉट की charging speed Z1 Pro, 3.2 watt की XT, 6.8 watt की Note 8 Pro, 2.61 watt की M30s। तो यहाँ पे इन्हीं में सबसे ज़्यादा जा रही थी और पोको और realme 3 Pro में भी 2.75 वॉट की जा रही थी। लेकिन ओवरऑल सबसे ज़्यादा हमें Redmi Note 8 Pro जिसमें 6.8 वॉट की जा रही थी, उसके बाद realme XT में देखने को मिली। तो ये 100% बैटरी कैपेसिटी के बाद की चार्जिंग स्पीड है, जिसमें Note 8 Pro में हमें काफी ज्यादा जाती हुई नजर आ रही थी, जबकि बाकी बचे हुए सारे डिवाइसों में XT में थोड़ी ज्यादा थी, उसके अलावा सभी में बिल्कुल नॉर्मल थी। इसके बाद हमने इसे क्रॉस चेक करने के लिए, यानी कि मोबाइलों का बिहेवियर किस तरह का रहता है, क्या बैकग्राउंड में किसी तरह की प्रोसेस चल रही है। हमने सारे डिवाइसों को स्विच ऑफ कर लिया ये चेक करने के लिए कि स्विच ऑन यानी कि ऑन कंडीशन में जितना पावर आउटपुट या फिर पावर इनपुट ये ले रहे हैं, क्या स्विच ऑफ में भी उतना ही लेते हैं। तो स्विच ऑफ करने के बाद हमें हल्का फुल्का फ्लक्चुएशन देखने को मिला, जैसे कि Z1 Pro में जब हम प्लग इन नहीं करते हैं तो 5 वोल्ट 0 एम्पियर रहता है और जैसे Z1 Pro में प्लग इन करते हैं तो 5 वोल्ट 0.40 यानी 2 वॉट के आसपास मिल रहा है। Note 8 Pro में 5.32 what, M30s में 2.07 वॉट, यानी कि ये मैक्सिमम है। इसके अलावा सभी में बहुत कम मिलता हुआ नजर आया। तो हम ये बोल सकते हैं कि स्विच ऑफ कंडीशन में कंप्लीट चार्ज होने के बाद मोबाइल कितना पावर ले रहे हैं चार्जर से। तो आप देख सकते हैं इसमें सबसे ज़्यादा पावर लेता हुआ नजर आया redmi note 8 pro, जिसमें 5.32 वॉट की चार्जिंग स्पीड शो हो रही थी स्विच ऑफ कंडीशन में, जबकि m30s में 2.07 वॉट की हो रही थी और Z1 Pro में 2 वॉट की, बाकी बचे हुए डिवाइस में 2 वॉट से कम की होती हुई नजर आई थी। यानी कि स्विच ऑफ कंडीशन में भी Note 8 Pro में हमें काफ़ी चार्जिंग स्पीड देखने को मिल रही है। तो ऐसा हो क्यों रहा है, तो चलिए वो पता लगाते हैं। तो इसके बाद हमने सारे डिवाइसों को फिर से ऑन किया। ऑन करने के बाद हमने मोबाइल में वाईफाई कनेक्टिविटी दी और सभी में हमने पबजी ऑन कर दिया। उसके बाद चार्जिंग स्पीड टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं, यानी कि मोबाइल कंप्लीट चार्ज है उसके बाद ही हम ये सब कर रहे हैं। हंड्रेड परसेंट बैटरी कैपेसिटी के बाद मोबाइल को चार्ज करें, अलग अलग तरह के टास्क परफॉर्म करके। तो आप देख सकते हैं जब हमने पबजी ऑन किया और Z1 Pro का चार्जिंग स्पीड कैलकुलेट करी तो Z1 Pro यहाँ पे 5.13 वोल्ट और 0.79 एम्पियर यानी 4 वॉट के आसपास की चार्जिंग स्पीड शो कर रहा था, जबकि realme XT यहाँ पे पबजी गेमिंग के ड्यूरेशन में 3.66 वॉट की चार्जिंग स्पीड शो कर रहा था। Note 8 Pro यहाँ पे 7.67 वॉट की चार्जिंग स्पीड शो कर रहा था 100% के बाद, यानी कि यहाँ पे पबजी का जितना कंजप्शन है वो है, इसके अलावा जो आइडियल स्टेट में ये ले रहा है। और अगर हम यहाँ पे Z1X की बात करें तो वीवो की Z1X में 4.5 वाट की स्पीड देखने को मिल रही थी, poco f1 में 5 वाट की मिल रही थी, realme 3 Pro में 5 वाट के आसपास की मिल रही थी, k20 Pro में 5.7 वाट की मिल रही थी, Redmi Note 7 Pro में 7.40 वाट की। यानी कि यहाँ पे हमें सबसे ज़्यादा जो चार्जिंग स्पीड PUBG game के ड्यूरेशन में 100% होने के बाद मिल रही थी वो redmi note 8 pro और redmi note 7 pro में। तो अगर हम यहाँ पे हमारा फाइनल कॉन्क्लूजन आपको बताएं, यानी कि अलग अलग कंडीशन में हमने टेस्ट परफॉर्म कर लिया, जो हमें यहाँ पे रिजल्ट मिला है उसमें redmi note 8 pro का जो बिहेवियर है वो हर कंडीशन में ज़्यादा इनपुट ले रहा है चार्जर से, यानी कि 18 वाट का हमने फास्ट चार्जर यूज़ किया था, नॉर्मल कंडीशन में ये 13 से 14 वाट तक जा रहा है, लेकिन 100% होने के बाद इसमें हमें 7 से 8 वाट की चार्जिंग स्पीड देखने को मिल रही है और इवन स्विच ऑफ कंडीशन में भी 5 से 6 वाट की मिल रही है और पबजी गेमिंग के ड्यूरेशन में भी 7 से 8 वाट। यानी कि यहाँ पे जो इसका पावर कंजप्शन है या फिर जो चार्जिंग का साइकिल है वो थोड़ा अनस्टेबल है, जिस पे रेडमी या Xiaomi को थोड़ा वर्क करना ज़रूर चाहिए। इसके साथ साथ अगर हम यहाँ पे OVERNIGHT चार्जिंग की बात करें, जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है, तो यहाँ पे हमारा आंसर रहेगा इवन 1 से 2 वॉट या 3 वॉट तक की चार्जिंग शो कर रहे हैं तो भी आपको आपके मोबाइल को रात में ओवर चार्ज नहीं करना चाहिए। उसके काफ़ी सारे रीज़न है। यहाँ पे जो सर्किट लगा हुआ है जो चार्जिंग को कंट्रोल कर रहा है, यानी कि चार्जिंग को लिमिट कर रहा है, उसके ब्रेक होने की भी काफ़ी चांसेस रहते हैं। और अगर आप अदर मोबाइल या फिर अदर चार्जर यूज़ करते हैं जो आपके मोबाइल के लिए नहीं बनाया गया है, तो ऐसे में आपका सर्किट ब्रेक होता है और कुछ इंसिडेंट हमें देखने को मिल जाते हैं। इसीलिए रात में OVERNIGHT चार्जिंग आप बिल्कुल मत कीजिए, एक तो आपकी बैटरी पे डेफिनेटली इफेक्ट होगा। जिस मोबाइल का बैटरी बैकअप लगभग पाँच परसेंट कम होना था तीन महीने में, अगर आप OVERNIGHT चार्ज करते हैं तो वो हो सकता है दस परसेंट तक कम हो जाए। तो इसके साथ साथ अगर आप OVERNIGHT चार्ज करते हैं और मोबाइल को अपने आजू बाजू रख के सोते हैं तो ऐसे में उससे काफ़ी ज़्यादा रेडिएशन भी निकलता है, जो हमने टेस्ट परफॉर्म करके भी आपको दिखाया था कि रेडिएशन का लेवल चार्जिंग के ड्यूरेशन में काफ़ी ज़्यादा रहता है, तो उससे आपके हेल्थ में भी काफ़ी इंपैक्ट आता है। ये एक दिन में तो आता नहीं है, धीरे धीरे आता है। इसीलिए अगर आप मोबाइल अभी यूज़ कर रहे हैं, एक दो दिन से लगा रहे हैं, तो आपको इम्पैक्ट नज़र नहीं आएगा, लेकिन धीरे धीरे आता है। इसीलिए हमारा सजेशन ये रहेगा कि आप OVERNIGHT चार्ज अपने मोबाइल को मत कीजिए, आप मोबाइल को लिमिटेड टाइम के लिए चार्ज कीजिए, उसके बाद उसे निकाल दीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching TYJ world.